उसमें केवल और केवल आपको अपना ब्रेस्ट फीड ही ऐड करना है। कैसे करना है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। हेलो मॉमीज एंड डैडी, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज का वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आपका बेबी भी सिक्स मंथ का हो गया है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने बेबी की जब सॉलिड फूड जर्नी स्टार्ट कर रहे हो तो आपको कौन-कौन से बेबी को फूड देने चाहिए, किस तरीके से उन फूड को प्रिपेयर करना चाहिए, मतलब कि रेसिपीज़ भी मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो कुल मिला के ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आपका बच्चा भी सिक्स मंथ का हो गया है और आप बच्चे को आप कुछ ना कुछ खिलाना स्टार्ट करना चाहते हो तो ये वीडियो आप पूरा जरूर देखिएगा एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और भी हेल्पफुल वीडियो डेली इसी तरीके से देखने के लिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं जल्दी से आज का वीडियो। फ्रेंड्स, पहली चीज़, जब आपका बच्चा सिक्स मंथ का कंप्लीट हो जाए तभी आपको बच्चे को सॉलिड फूड देना स्टार्ट करना चाहिए। सिक्स मंथ तक ओनली ओनली आपको ब्रेस्ट फीड ही बच्चे को देना है, ठीक है, इस बात का आप ध्यान रखिए। अब इसके बाद कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें भी हैं जो आपको सॉलिड फूड देने से पहले पता होनी चाहिए। पहली चीज़, जैसे ही आप बच्चे का सॉलिड फूड स्टार्ट कर रहे हो तो आपको दिन भर में पहले दिन केवल और केवल एक बार ही बच्चे को सॉलिड फूड देना है, बाकी टाइम आपको ब्रेस्ट फीड कराना है, ठीक है। ये नहीं कि आप बच्चे को स्टार्टिंग से ही तीन बार चार बार सॉलिड फूड दे रहे हो तो इससे बच्चा फिर डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा। बच्चे को धीरे धीरे हैबिट होगी, बच्चा ज़्यादा ब्रेस्ट फीड करेगा एंड थोड़ा सा सॉलिड फूड लेगा, जिससे कि बच्चे का डाइजेशन कंट्रोल में रहेगा। अब ऐसा आपको एक दिन नहीं, कंटिन्यू आपको थ्री डेज तक करना है, मतलब कि दिन में केवल एक बार ही आपको बच्चे को सॉलिड फूड देना है, बाकी टाइम आपको ब्रेस्ट फीड कराना है। ऐसे क्या होगा कि बच्चे को फिर धीरे धीरे हैबिट डलना स्टार्ट हो जाएगी सॉलिड फूड की एंड बच्चे को टेस्ट भी अच्छा लगने लगेगा। एंड इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट चीज़, जो भी आप अपने बच्चे को सॉलिड फूड दे रहे हो उसमें केवल और केवल आपको अपना ब्रेस्ट फीड ही ऐड करना है। कैसे करना है मैं आगे वीडियो में आपको बताऊंगी। एंड इसके बाद एक और इम्पोर्टेंट चीज़, जो भी आप अपने बच्चे को सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस करा रहे हो वो आपको वाटर कंसिस्टेंसी में ही देना है, मतलब ज़्यादा थिक नहीं देना है, ठीक है, क्योंकि थिक से फिर बच्चे को चॉकिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। एक और इम्पोर्टेंट चीज़, स्टार्टिंग आपको जो बच्चे को सॉलिड फूड देने की करनी है वो केवल और केवल एक स्पून से ही करनी है। पहले थोड़ा सा दीजिए, बच्चा उसको एडजस्ट करेगा, फिर धीरे धीरे उसकी क्वांटिटी आप बढ़ाते जाइए। अब चलिए, ये तो हो गई कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको पता होना चाहिए। आप जानते हैं आखिर बच्चे को क्या देना है, कैसे देना है। तो पहली चीज़ है, आप बच्चे को राइस एंड ओट्स दे सकते हो। इसको कैसे प्रिपेयर करना है चलिए जानते हैं। आपको क्या करना है, पानी को अच्छे तरीके से पैन में गर्म कर लेना है, बॉईल कर लेना है। उसमें थोड़ा सा आपको राइस डाल देना है, उसको आपको अच्छे तरीके से ढककर पकाना है। उसको इतना पकाना है आपको एकदम से ड्राई नहीं होना चाहिए, हल्का सा उसमें लिक्विड होना चाहिए, पानी होना चाहिए। फिर जो चावल का ऊपर ऊपर का जो पानी है, एकदम थिक सा पानी निकलेगा, उसको आपको साइड में निकाल लेना है। वही बच्चे का पहला सॉलिड फूड होता है, वो आप बच्चे को खिलाइए, ठीक है। उसमें आप चाहें तो थोड़ा सा अपना ब्रेस्ट मिल्क भी ऐड कर सकते हो, कंसिस्टेंसी को हल्का सा पतला करने के लिए।
इसके बाद जो राइस कुक हुए हैं उनको आपको मैशर की हेल्प से अच्छे तरीके से मैश कर लेना है एंड एक स्पून आपको उसमें से निकालना है, उसमें अपना ब्रेस्ट मिल्क ऐड करना है, कंसिस्टेंसी को थोड़ा पतला कर लेना है और फिर बच्चे को आपको देना है। सेम आपको ओट्स का करना है कि ओट्स को भी आपको हॉट वाटर में अच्छे तरीके से पका लेना है, एकदम से मैश कर लेना है, इतना ज़्यादा पकाना है। ठंडा होने पर उसमें ब्रेस्ट मिल्क ऐड करके आपको बच्चे को खिलाना है। तो अब बारी आती है फ्रेंड्स फ्रूट्स की। फ्रूट्स में आप बच्चे को एप्पल दीजिए, बनाना दीजिए। एप्पल का आपको क्या करना है कि आपको मिक्सचर में अच्छे तरीके से एप्पल की प्यूरी बना लेनी है। उसमें भी आप एक चम्मच दो चम्मच अपना ब्रेस्ट मिल्क ऐड कीजिए उस प्यूरी में और बच्चे को दे सकते हो। बिना ब्रेस्ट मिल्क ऐड करे भी आप अपने बच्चे को दे सकते हो, ठीक है। इसके बाद जो बनाना है, बनाना को भी अच्छे तरीके से आपको स्पून से मैश कर लेना है बिल्कुल तर, अच्छे तरीके से एंड उसमें आपको ब्रेस्ट मिल्क ऐड करके बच्चे को खिलाना है। इसके बाद ग्रेन हो गया, फ्रूट्स हो गया। अब बात आती है वेजीज की, मतलब सब्जियों की। सब्जियों में आपको अपने बच्चे को देना है sweet potato, carrot, pumpkin and potato. Sweet potato को सेम आप स्टीमर में भी बॉईल कर सकते हो, आप नॉर्मल हॉट वाटर में भी बॉईल कर सकते हो, लेकिन स्टीमर में करोगे तो उसके ज़्यादा बेनिफिट मिलते हैं। स्टीमर में आप पम्पकिन को, आप कैरेट को नॉर्मली स्टीम में बॉईल करके मैश करके अच्छे तरीके से बच्चे को खिलाइए। आलू को आप नॉर्मल जैसे बॉईल करते हो पानी में वैसे कर सकते हो, उसको मैश करके बच्चे को खिला सकते हो। तो ये जो मैंने सारी चीज़ें बताई हैं ये आप अपने बच्चे को देना स्टार्ट कर दीजिए जैसे ही आपका बेबी सिक्स मंथ का हो जाता है। यही बच्चे का एक सॉलिड फूड होता है जो आपको सिक्स मंथ से बच्चे को देना होता है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी चीज़ें हैं, यही आपको देना है, इससे एक्स्ट्रा अभी कुछ भी नहीं देना है। काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा ये वीडियो, अच्छे तरीके से पता चल गया होगा कि आप कैसे बच्चे को सॉलिड फूड इंट्रोड्यूस करा सकते हो, कैसे बच्चे को सॉलिड फूड आप दे सकते हो। तो मिलती हूँ आप सबसे अब नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.